नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel B God classes में। दोस्तों, यह क्लास तमाम उन सभी विद्यार्थियों के लिए अति महत्वपूर्ण है जो कि वर्तमान में सेकेंड ईयर में होंगे या ऐसे स्टूडेंट जिनके सेकेंड ईयर में electrician theory में बैक होगी, क्योंकि electrician ट्रेड से रिलेटेड हम यह आंसर की आपको हल करवा रहे हैं, जो कि 10 जुलाई 2023 की, जो कि 3 बजे वाली शिफ्ट का जो पेपर हुआ था 10 तारीख को, वह पेपर हम आपको हल करवा रहे हैं। दोस्तों, जितने भी स्टूडेंट 10 जुलाई को इस शिफ्ट में बैठे थे उन तमाम सभी विद्यार्थियों के अलग-अलग पेपर आए थे और जितने भी पेपर अलग-अलग हैं उन तमाम सभी पेपर्स को हम आपको हल करवाएंगे, इसलिए रेगुलर हमसे जुड़े रहिएगा। आपको काफ़ी सारे पेपर देखने को मिलेंगे और काफ़ी सारे क्वेश्चंस नए देखने को मिलेंगे। देखिए, फ़ायदा यह है कि आपके एग्ज़ाम जो कि होगा सेकेंड ईयर का या बैक एग्ज़ाम पेपर, तो उसमें आपको काफ़ी सारे इनमें से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो आप इन क्वेश्चनों को ध्यानपूर्वक देखें और हर एक क्वेश्चन को समझें और याद कर लें, ठीक है। तो क्लास को बीच में बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। तमाम सभी क्वेश्चन जितने भी हैं सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि क्वेश्चंस पूछे जो जाते हैं एग्जाम में वही क्वेश्चंस अति महत्वपूर्ण होते हैं, इसलिए क्वेश्चंस अति महत्वपूर्ण है। तो अंतिम तक ज़रूर इस वीडियो को देखना। शुरुआत करते हैं अपन। देखिए, मैंने इसके 25 क्वेश्चंस करवा दिए हैं पहले वाले वीडियो में, तो आज अपन 26 से स्टार्ट करेंगे, है ना। 25 क्वेश्चंस करवा दिए गए हैं, आज और 25 क्वेश्चंस करेंगे जो कि अपना 26 नंबर से स्टार्ट होगा, है ना। तो लगातार आप जुड़े रहिए चैनल से और लगातार क्लासों को देखते रहिए, फ़ायदा आपको होगा ही, है ना। चलिए शुरुआत करते हैं अपन। 26 नंबर क्वेश्चन अपने सामने है। क्वेश्चंस क्या है ध्यानपूर्वक देखना और समझना। पैनल बोर्ड का सॉरी पैनल बोर्ड कहाँ उपयोग किया जाता है? पैनल बोर्ड जो होते हैं कहाँ पर इनका उपयोग किया जाता है? तो थ्री फेज घरेलू वायरिंग जो होती है इनमें इसका उपयोग किया जाता है, ध्यान रखना। थ्री फेज की जो घरेलू वायरिंग होती है वहाँ पर पैनल बोर्डों का उपयोग किया जाता है, ये आप ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है आपके सामने, एसी ड्राइव में आईजीबीटी का कार्य क्या है? आईजीबीटी का यहाँ पर कार्य पूछा गया है। तो आईजीबीटी का जो कार्य होता है मोटर को दी गई शक्ति को नियंत्रित करता है। जो आईजीबीटी जो होता है वह जो मोटर को करंट दिया जाता है या सप्लाई दी जाती है उसको क्या करता है, यह नियंत्रित करता है, उसको कंट्रोल करता है। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर है।
क्वेश्चंस आपके सामने अगला देखिए, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। यहाँ पर आपके सामने वाइंडिंग का चित्र दिया गया है और इसका नाम पूछा है, यह वाइंडिंग कौन सी है। ध्यानपूर्वक देख लीजिए कौन सी यह वाइंडिंग है, तो यह तिरछी वाइंडिंग है, यानी कि स्क्यू वाइंडिंग इसको कहा जाएगा। सी ऑप्शन यहाँ पर भी कम्प्लीटली सही आंसर है। जिन्होंने थोड़ा बहुत भी nimi की पीडीएफ अगर पढ़ रखा है, एक बार भी देख रखा है nimi पीडीएफ को पूरा, तो ये सारे क्वेश्चनों के आंसर वह दे सकता है, क्योंकि ये nimi की पीडीएफ में तमाम सारे क्वेश्चन हैं। अगर आपने nimi की पीडीएफ के क्वेश्चंस नहीं देखे हैं तो हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ पर हमने पूरा सोल्यूशन करवा रखा है पीडीएफ का, तो उनको ज़रूर आप देख लें। अगला क्वेश्चन है ओ एच लाइनों यानी कि ओवर हाई टेंशन लाइन में उपयोग किए जाने वाले इंसुलेटर का नाम क्या है। चित्र में ध्यानपूर्वक देखना, यह जो इंसुलेटर आपके सामने है, इस इंसुलेटर का नाम पूछा गया है कि यह इंसुलेटर कौन सा है। देखिए इंसुलेटर का नाम क्या है, तो यहाँ पर इंसुलेटर का जो नाम है सेकल इंसुलेटर है। ठीक है, कौन सा इंसुलेटर कहा जाएगा इसको, सेकल इंसुलेटर कहा जाएगा। स्ट्रे स्ट्रे इंसुलेटर क्या होता है, जो पोल होते हैं उस पर जो यहाँ पर एक वायर बांधा जाता है सपोर्ट के लिए पोल के, तो यहाँ पर एक स्ट्रे लगाया जाता है, उसको ही स्ट्रे इंसुलेटर कहा जाता है। पिन इंसुलेटर कहाँ लगा होता है, तो पोल के ऊपर ही ऊपर लगा होता है, जहाँ पर वायर निकलता है इस तरीके से, तो यहाँ पर यह पिन इंसुलेटर होता है, ये ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट पर आते हैं, डीसी जनरेटर का नाम क्या है। आपके सामने यहाँ पर डीसी जनरेटर का चित्र दिया गया है, इसको देखकर भी आप आंसर दे सकते हैं। यह कंपाउंड जनरेटर तो है ही, ठीक है, कंपाउंड जनरेटर तो ये है ही, है ना, लेकिन ये क्या कम्युलेटिव है या डिफरेंशियल है। तो यहाँ से देखिए धारा इधर से निकलेगी और इधर जाएगी, तो यहाँ पर इस तरीके से इस ओर धारा बहेगी, और यहाँ पर धारा इधर से घूमती हुई जब आएगी तो इस तरीके से होती हुई वापस से धारा इस ओर आएगी। तो यहाँ पर वाइंडिंग में इस तरीके से धारा बह रही है और इधर इस तरीके से बह रही है, तो ये डिफरेंट यानी कि दोनों एक दिशा में नहीं है, दोनों अलग-अलग दिशा की ओर गति कर रही हैं, तो ये डिफरेंस कंपाउंड जनरेटर होगा, जो कि अपन ऑप्शनों को पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं कि यहाँ पर आंसर क्या होगा। देखिए सी ऑप्शन में दिया गया है डिफरेंशियल लॉन्ग शंट कंपाउंड है, यहाँ पर देखिए डिफरेंशियल लघु शंट भी दिया है और लॉन्ग शंट भी दिया है, तो इन दोनों में क्या अंतर है वो भी आप देख लीजिए। तो यहाँ पर जो चित्र है ना, इसमें जो ये वाइंडिंग है शंट वाइंडिंग, यह सीरीज वाइंडिंग और आर्मेचर वाइंडिंग दोनों के समांतर में है। अगर ये वाइंडिंग यहीं से इधर घूम जाती और सीरीज के समांतर में नहीं होती तो फिर ये लॉन्ग शंट होता, सॉरी लघु शंट होता है, क्या होता है, शॉर्ट शंट होता, ठीक है। लेकिन ये दोनों के समांतर में है तो ये कौन सा होगा, लॉन्ग शंट होगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। कम्युलेटिव क्या होता है, तो कम्युलेटिव में ये दोनों जो जो यहाँ पर ये विमय दी है, इनकी डायरेक्शन एक तरफ होनी चाहिए थी तो यह कम्युलेटिव हो जाती है, लेकिन यहाँ पर दोनों की दिशाएँ अलग-अलग है, इसलिए यहाँ पर डिफरेंट होगा, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है आपके सामने, लिफ्ट में किस प्रकार की डीसी मोटर का उपयोग किया जाता है? लिफ्ट जो होती है उनमें डीसी कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर का उपयोग किया जाता है, ध्यान रखना। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, जो कि डीसी ड्राइव में बेसिक ऑपरेटर पैनल पर एलसीडी का उद्देश्य क्या है? जो बेसिक ऑपरेटर पैनल जो होते हैं डीसी वाले, उनमें एलसीडी क्यों लगाया जाता है? तो एलसीडी मॉनिटर द पैरामीटर, यानी कि पैरामीटर की निगरानी करने के लिए उस पर एलसीडी लगी होती है, जिससे देख सकते हैं कि क्या-क्या प्रतिक्रियाएं या क्रियाएं हो रही हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने वाइंडिंग से रिलेटेड फिर से आ गया, यानी कि आपको वाइंडिंग का चैप्टर ढंग से पढ़ना है, ठीक है। कुंडली वाइंडिंग का नाम क्या है, कुंडली वाइंडिंग के बारे में पूछा है, इनके चित्रों को ध्यानपूर्वक देखना है और हर एक चित्र को याद रखना है। यह हीरे की जाली के आकार की कुंडलन वाइंडिंग है, ठीक है। तो आप इस टॉपिक को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है आपको। जितने भी पीडीएफ के अंदर इसके क्वेश्चन है ना, उन तमाम क्वेश्चनों को आपको ध्यानपूर्वक देखना है, हर एक चित्र को माइंड में छाप लेना है। अगला जो क्वेश्चन है, हाई स्पीड ऑपरेशन के लिए एसी ड्राइव बेहतर क्यों है? तो देखिए, कोई ब्रश और कम्यूटेशन नहीं होता, इसलिए हाई स्पीड ऑपरेशन के लिए एसी ड्राइव बेहतर होता है, ठीक है। इसमें कोई ब्रश और कम्यूटेशन नहीं होता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निरंतर गति ड्राइव के लिए किस प्रकार की डीसी मोटर का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए डीसी शंट मोटर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एसी और डीसी आपूर्ति दोनों में किस प्रकार के रिले का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए आवेग रिले का उपयोग किया जाता है, ये भी ध्यान रखना। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपके सामने, इंडक्शन मोटर के रोटर में वोल्टेज कैसे प्राप्त होता है? तो जो इंडक्शन मोटर होता है उनमें वोल्टेज कैसे प्राप्त होता है? तो स्टेटर और रोटर ट्रांसफार्मर कार्य द्वारा क्रिया करता है, फिर वहाँ पर क्या होता है, जो वोल्टेज है वह प्राप्त होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एक तो रोटर होता है और एक होता है स्टेटर। तो ये स्टेटर पर अपन देते हैं सप्लाई, सप्लाई के जरिए यहाँ पर क्या होता है कि जो रोटर होता है उसमें क्या होता है कि जैसे कि सप्लाई देते हैं ना, तो ये जो वाइंडिंग होती है ना स्टेटर की, इसमें बनता है चुंबक, और ये चुंबक इस रोटर की जो वाइंडिंग है उसको काटता है, तो इस रोटर के अंदर क्या बन जाता है, विद्युत वाहक बल बन जाता है, यानी कि वोल्टेज उत्पन्न हो जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपके सामने, electric drive. Electric drive system में किस पावर मॉड्यूलेटर का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए साइक्लो कन्वर्टर्स का उपयोग किया जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पर भी कंप्लीटली सही आंसर होगा। चलिए आपके जो थ्योरी के क्वेश्चन थे वह तो कंप्लीट हो चुके हैं। अब जो क्वेश्चन है वह है वर्कशॉप कैलकुलेशंस एंड साइंस के, जो कि अपन इसी वीडियो में कंप्लीट करेंगे। सिंपल से क्वेश्चंस आते हैं, कोई कठिन क्वेश्चंस नहीं आता, इसलिए ध्यानपूर्वक देख लेना। साधारण ब्याज में प्रिंसिपल को किस तरह से निरूपित किया जाता है? प्रिंसिपल यानी कि मूलधन, तो मूलधन को पी से दर्शाया जाता है, यानी कि पी यानी कि प्रिंसिपल, ठीक है।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, मशीन इंजीनियर द्वारा निर्दिष्ट पुस्तिका क्या है? तो जो मशीन इंजीनियर जो होते हैं उनके द्वारा जो रिफ यहाँ पर निर्दिष्ट पुस्तिका जो है वह है मार्क स्टैंडर्ड्स। क्या है? मार्क स्टैंडर्ड है, ये ध्यान रखना, डी ऑप्शन यहाँ पर भी कंप्लीटली सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन से कौन सा प्राधिकरण दरों के अनुसूची को प्रकाशित करता है? तो यह सरकारी विभाग होता है जो क्या करता है, दरों की अनुसूची को क्या करता है, रिपब्लिक जो इंडिकेट करता है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है कौन सा सूत्र है? यहाँ पर जो इसको देखना ओनली, उसको मत देखना, इसको हटाओ, इसको देखो, इसका आंसर बताओ कि इसका हल क्या है। तो यहाँ पर आधार सेम है, ए और ए दोनों हर और अंश में दोनों में है, तो यहाँ पर ए और ये एन ऊपर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो A power M minus N हो जाएगा, तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका कंप्लीटली सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन से एस पी का विस्तृत रूप क्या है? एस पी यानी क्या होता है? तो सेलिंग प्राइस होता है, ठीक है। एक आता है सी पी, सी पी यानी कि कॉस्ट प्राइस आता है, और यहाँ पर एस पी के बारे में पूछा है तो सेलिंग प्राइस यहाँ पर कंप्लीटली सही आंसर होगा। अगर आपसे सी पी के बारे में पूछ ले तो याद रखना कॉस्ट प्राइस इसको कहा जाता है, ठीक है। कॉस्ट प्राइस यानी कि क्रय मूल्य और यहाँ पर सेलिंग प्राइस यानी कि विक्रय मूल्य, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आई किसको निरूपित करता है? तो आई जो होता है वह इंटरेस्ट को निरूपित करता है, पी प्रिंसिपल यानी कि मूलधन को, और आई जो है वह इंटरेस्ट यानी कि ब्याज को निरूपित करेगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। अब यहाँ पर आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग के क्वेश्चंस आ चुके हैं, तो इंजीनियरिंग ड्राइंग के जो क्वेश्चन है उनको ध्यानपूर्वक आप देख लेना। क्वेश्चन है मोटर को चालू और बंद करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो मोटर को चालू या बंद करने के लिए अपन स्टार्टर का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं? तो स्टार्टर का उपयोग किया जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पृथ्वी का प्रतीक कौन सा है? पृथ्वी का प्रतीक कौन सा है? ये जो आपके सामने प्रतीक है ये किसका है? पहले इसका आंसर दीजिए, ये किसका है? तो ये बैटरी का है या सेल का है? बैटरी का है या सेल का, ये बताइए आप, कमेंट कीजिए, बैटरी का है या सेल का है? तो ये जो है ना ये सेल का है। किसका है? सेल का है। बैटरी का कैसा होता है? तो बैटरी का इस तरीके से होता है, ये ध्यान रखना है, प्लस और ये माइनस। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपके सामने यह है, देखिए यहाँ पर पृथ्वी के बारे में पूछा है यानी कि अर्थ के बारे में पूछा है, तो अर्थ का जो है ना वह है आपके सामने है यहाँ पर ये वाला, यह अर्थ का सिंबल है, ठीक है। अर्थ का पूछा है आपसे तो यहाँ पर अर्थ का कौन सा है? यह सिंबल है ना। इसके बाद में यहाँ पर ये जो सिंबल है ये किसका है? तो यह एनओ का है, नॉर्मली ओपन, और यहाँ पर ये जो है यह स्विच का है, है ना, आईसीडीपी, आईसीडीपी स्विच का ये है।
ऐसे ही आई सी डी पी का नहीं है, ये सिंगल ही है, यहाँ पर दोनों साथ में आ गया। यहाँ पर देखिए ये है स्विच है, नॉर्मली में अपन पढ़ेंगे तो स्विच इसको कहेंगे, ये ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए प्रतीक को पहचाने। यहाँ पर जो ये प्रतीक है ये कैसा है, तो ये एसी का सिंबल है। किसका सिंबल है? एसी का है। और डीसी का कैसा होता है, तो इस तरीके से होता है डीसी का सिंबल। तो ये जो आपके सामने सिंबल है ये किसका है? ये एसी का सिंबल है। देखिए यहाँ पर एसी का मैं सारा आपको बता देता हूँ, ये एसी का है। ओम का पूछा जाता तो इस तरीके का सिंबल होता, और यहाँ पर डीसी का पूछा जाता तो मैंने अभी आपको बताया ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 250 वोल्ट से कम वोल्टता कहलाती है, तो 250 वोल्ट से कम वोल्टता लो टेंशन कहलाती है, यानी कि एलटी कहा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सिंगल पोल एमसीबी कौन सा है, तो ये तो थ्री पोल है, ठीक है। ये जो पहला आया है ये तो थ्री पोल है, और यहाँ पर ये टू पोल है, क्योंकि दो स्विच यहाँ पर एक साथ दिख रहे हैं अपन को, ये और ये, ये टू पोल है। और यहाँ पर आगे बढ़ते हैं तो ये फोर पोल है, इसमें कितने पोल हैं? फोर पोल हैं, यानी कि चार दिख रहे हैं ना, एक दो तीन और ये चार, तो ये फोर पोल है। और यहाँ पर इसके आगे आते हैं अपन ये वाला, देखिए इसमें एक ही पोल है, है ना, तो ये सिंगल पोल है, ठीक है। इसमें कितना पोल है? एक ही पोल है, तो ये कौन सा पोल है? सिंगल पोल है, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो यही अपना कंप्लीटली यहाँ पर सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एसी एमीटर है? देखिए एसी एमीटर के बारे में पूछा है ना, तो ये जो आपके सामने है ये तो फ्रीक्वेंसी मीटर है, यह कौन सा मीटर है? फ्रीक्वेंसी मीटर है। इसके बाद में नीचे वाला जो है ये वोल्ट मीटर है, ठीक है। और आगे यहाँ पर ये आया जो ये ओम मीटर है, और उसके बाद में यहाँ पर एसी के बारे में पूछा तो यह अपना जो है यह एसी का मीटर है, ठीक है। तो यहाँ पर अपने जो क्वेश्चंस थे electrician theory के 50 क्वेश्चंस वह कंप्लीट हो चुके हैं। अगले नेक्स्ट वीडियो में अपन आएंगे एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स के क्वेश्चंस पर। तो नेक्स्ट वीडियो में अपन जो क्वेश्चंस है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स के, उनके क्वेश्चन पर अपन चर्चा करेंगे। तो चैनल को अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लेना ताकि इस वीडियो का लिंक आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और अपने मित्रों तक इसको जरूर शेयर कर देना ताकि वह भी इस वीडियो को देख सके और अपनी जो पढ़ाई है उसमें मजबूती ला सके, ठीक है।